नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
बुधवार, अब बताते हैं बुधवार को जन्म पाए लोगों के लिए उनका कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कौन से लोग इनके अच्छे मित्र बनते हैं। ऐसे लोग जो बुधवार को जन्म लेते हैं, इनके अंदर चंचलता बहुत होती है। ये भी कर लें, ये भी कर लें, यहाँ भी चले जाएं, वहां भी चले जाएं, इस प्रकार की स्थिति खूब पकड़ते हैं। जन्म स्थान से दूर भाग्योदय पाते हैं। उत्तर और पूरब दिशा इनके लिए भाग्योदय कारक होती है। बहुत मिलनसार होते हैं, दोस्ती के लिए जान दे देते हैं, बच्चों से बहुत लगाव होता है। माता पिता के साथ थोड़ी सी खटपट तो रहती है, लेकिन मना भी ले जाते हैं। शुक्रवार और शनिवार को जन्म पाए लोगों से इनका बहुत निभने लग जाता है। कई बार विदेश से भी उन्नति होते हुए पाए जाते हैं। बाल जल्दी झड़ जाता है इनका, कम हो जाता है। बुधवार को जन्म पाए लोगों के अंदर न्यूरो प्रॉब्लम अक्सर देखने में आ जाती है। सावधानी बरतनी होगी, ज्यादा तनाव ना लें। तनाव लेते ही आपके लिए विष कारक हो जाता है। हर वर्ष एक पौधे का रोपण करके, एक वृक्ष लगाकर आप अपने जीवन को शुभ बनाने का प्रयास कर सकते हैं। आइए अब बताते हैं बृहस्पतिवार को जन्म पाए लोगों के लिए क्या स्थिति है। घमंडी होते हैं, ज्ञान का जबरदस्त अहंकार होता है, अपनी बात को कुतर्क से सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। बड़े भाई से शुरुआत में फायदा लेते हैं और बड़े भाई को ही बाद में धोखा दे देते हैं। मोहब्बत के मामलों में बेहद अनलकी होते हैं। कई मसलों में दाम्पत्य जीवन भी अच्छा हमने नहीं पाया है। पत्नी पहले मर जाती है, पति पहले मर जाता है, अल्पायु में विधवा या विधुर होने की संभावनाएं रहती हैं। ध्यान दीजिएगा, संभावना कह रहे हैं। अब पता चला आप लोग कमेंट शुरू कर दें, आचार्य जी उपाय बताइए, आचार्य जी उपाय। ये एक करेक्टरिस्टिक बता रही है, मतलब ये मूल गुण है। हर एक चीज का उपाय थोड़ी ना होता है कि हर एक चीज का उपाय। अरे जानकारी ही तो बचाव है, आपको जानकारी हम दे रहे हैं, आप बचिए, उसमें क्या है। तो विधवा या विधुर होने के लक्षण प्रबल होते हैं। दस लोग अगर विधुर हैं या विधवा हैं, पति पत्नी मरे हुए हैं, तो आप देखेंगे दस में से छः या सात थर्सडे को जन्म पाए होंगे। राजनीति में ये अच्छा कर जाते हैं, पॉलिटिक्स में ये जा सकते हैं और अच्छा करते हैं।
कुछ मामलों में मित्रता जब तक इनका स्वार्थ सिद्ध होता है तब तक चलता है, नहीं तो मित्रता भी नहीं निभा पाते। रिश्तेदारी अच्छी निभाते हैं अपने आप में। भाई के साथ विवाद हुआ, अगर बड़ा भाई है, अदरवाइज ठीक ठाक है। बड़ा भाई नहीं है तो छोटों के प्रति बहुत उदासीन रहते हैं, लेकिन कुछ हद तक ये अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कर ले जाते हैं। मंगलवार रविवार को जन्म पाए लोग इनके अच्छे मित्र साबित होते हैं। उपाय आपके लिए, वर्ष में किसी भी एक पूर्णिमा को कोई धार्मिक पुस्तक किसी धार्मिक स्थान पर दान कर दीजिएगा। रामायण, गीता, सुंदरकांड, कुरान मस्जिद में कराए, गुरु ग्रंथ साहिब गुरुद्वारे में कर दिया। धार्मिक स्थान पर धार्मिक पुस्तक पूर्णिमा तिथि, पूनम, पूरा चांद जिस दिन हो। तो जाना आपने प्रत्येक दिन जन्म पाए लोगों की कहानी। आप सब अपने अपने दिन के अनुसार उपाय भी कर सकते हैं, अपने अपनों को पहचान सकते हैं, किस दिन जन्म पाए लोग आपके अच्छे मित्र होते हैं। इन समस्त चीज़ों पर आप ध्यान दीजिएगा और फिर देखिएगा आपका जीवन कैसे चमकदार होता है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। इसको सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करना ना भूलिएगा। नमस्कार, श्री राधे।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.